नमस्कार, मेरा नाम Dr. Leepika Metha है। आज हम जो फीमेल में मेंसेस रिलेटेड जो ट्रबल्स आते हैं और वो क्यों आ रहे हैं और अगर आपको वो है तो आपको कौन सा thyroid हो सकता है, इसके बारे में बात करेंगे। तो जो thyroid की जो डिजीजेज हैं वो हाइपोथायरॉयडिज्म, हाइपरथायरॉयडिज्म ये सब होती हैं। तो एक एक करके जानते हैं कि अगर आपको हाइपोथायरॉयडिज्म है, अगर आपका जो thyroid हार्मोन है उसमें जो टीएसएच है वो बढ़ा हुआ है, मतलब thyroid स्टिमुलेटिंग हार्मोन आपकी body में जो रेंज है वो बढ़ी हुई आ रही है और टी थ्री और टी फोर कम दिखा रहा है आपकी रिपोर्ट में, तो आपको क्या-क्या मेंस्ट्रुअल डिसऑर्डर्स हो सकते हैं और क्या-क्या आपको मेंस्ट्रुअल एबनॉर्मेलिटी फेस करने को मिलती है, सबसे पहले उसके बारे में जानते हैं। तो जब हम हाइपोथायरॉयडिज्म की बात करते हैं और मेंसेस की बात करते हैं तो सबसे पहला लक्षण जो हमको देखने को मिलता है वो मिलता है मेनोरेजिया। मेनोरेजिया का मतलब समझिए, यूजुअली क्या होता है कि जो मेंसेस होते हैं वो आपको आ, आपकी एक नॉर्मल रेंज में होने चाहिए, मतलब ऐसा नहीं है कि बहुत ज़्यादा ब्लड लॉस हो रहा है हो रहा है हो रहा है। काफ़ी महिलाओं में देखा जाता है कि मेंसेस के दौरान हर एक एक दो दो घंटे में उनको पैड चेंज करने की ज़रूरत पड़ती है, क्योंकि उनको एबनॉर्मल ब्लीडिंग जो है वो ब्लीडिंग जो नॉर्मली होनी चाहिए थी वो एबनॉर्मल हो गई है। मतलब कि यूजुअली जो पैड चेंजेस होने चाहिए वो होने चाहिए चार से पाँच घंटे में आप पैड ज़रूर चेंज करिए क्योंकि वो हाइजेनिक होता है। लेकिन उसके साथ में अगर आपको ऐसा लग रहा है कि पैड दो दो घंटे में चेंज करना पड़ रहा है क्योंकि ब्लीडिंग बहुत ज़्यादा हो रही है, first day, second day, third day, fourth day, आपको एक्सेसिव ब्लीडिंग अगर हो रही है तो हो सकता है कि आपको हाइपोथायरॉयडिज्म की वजह से वो ब्लीडिंग हो रही हो। और अगर आपको ऐसा हो रहा है तो आप अपने गायनेक के पास जाइए और दवाई लीजिए, because इस एबनॉर्मल ब्लीडिंग की वजह से आपको एनीमिया मतलब कि खून की कमी भी हो सकती है और ये जो है आपकी हेल्थ के लिए अच्छा नहीं रहता है। जो दूसरी चीज़ आपको देखी जाती है ना वो प्यूबर्टी गर्ल्स में देखी जाती है। प्यूबर्टी गर्ल्स का मतलब मैं आपको समझा रही हूँ कि दस से चौदह साल की जो बच्चियाँ होती हैं उनमें आपको देखते हैं, हम लोग देखते हैं कि मेंसेस आने लग जाते हैं। तो नॉर्मल जो प्यूबर्टी है वो दस से चौदह साल में चालू हो जाती है, लेकिन जिन बच्चों को, जिन बच्चियों को दस से चौदह साल की उम्र से पहले मेंसेस आ जाएं, जिसे हम बोलते हैं प्रिकॉशियस प्यूबर्टी। प्रिकॉशियस प्यूबर्टी का मतलब क्या है कि मेंसेस दस साल की उम्र से पहले आ गए, आठवें साल, नौवें साल या दसवां साल लगा है उससे पहले आ गए हैं, तो आ, वो भी एक thyroid जो है हाइपोथायरॉयडिज्म मतलब टीएसएच कम और टी थ्री टी फोर ज़्यादा होने की वजह से प्रिकॉशियस प्यूबर्टी हो सकती है कि आपके बच्चे को रहे। तीसरा जो हम मेंस्ट्रुअल एबनॉर्मेलिटी देखते हैं वो है पॉलीमेनोरिया। पॉलीमेनोरिया का मतलब समझिए आप, पॉलीमेनोरिया मतलब जो मेंसेस इक्कीस दिन के बाद आने चाहिए। आ, अगर आपकी एक नॉर्मल साइकिल है तो वो अट्ठाईस दिन की मानी जाती है कि अट्ठाईस दिन के बाद आपको मेंसेस आ सकते हैं।
और वो एक नॉर्मल साइकिल मानी जाती है। कई महिलाओं में 21 से 28 दिन के बीच में भी काफ़ी बार मेंसेस हो जाते हैं। अगर 21 दिन से पहले या 21 दिन के अंदर अगर आपके मेंसेस अपीयर हो रहे हैं तो बोल सकते हैं कि ये हाइपोथायरॉयडिज्म की वजह से हो सकता है, क्योंकि हाइपोथायरॉयडिज्म जो हार्मोन, जो थायराइड जो हार्मोन है उसकी कमी की वजह से काफ़ी विमेंस में पॉलीमेनोरिया हो जाता है। और उसका कॉज ये है कि ना जो मेंसेस होते हैं उसको बंद करने का काम कोएगुलेटिंग फैक्टर्स करते हैं कुछ बॉडी में, और क्योंकि हाइपोथायरॉयडिज्म होता है तो कोएगुलेटिंग फैक्टर्स की कमी हो जाती है। साथ में काफ़ी बार आ, महिलाओं में देखा जाता है कि एन ओव्यूलेटरी साइकिल होती है, मतलब कि आ, कुछ महिलाओं में देखा जाता है कि मेंसेस तो हो रहे हैं लेकिन अंडा नहीं बन रहा है, और चूंकि अंडा नहीं बनता है इसकी वजह से एंडोमेट्रियल जो फ्लो है वो बहुत ज़्यादा हो जाता है और एंडोमेट्रियम बहुत ज़्यादा थिक बन जाती है। तो आ, ऐसा मान सकते हैं कि जो एन ओव्यूलेटरी साइकिल जो है वो वो भी हो सकती है हाइपोथायरॉयडिज्म की वजह से। आ, आपका जो है ओव्यूलेशन जो है वो चौदह दिन के बाद, मतलब ऐसा माना जाता है कि मेंसेस अगर आज आपके ख़त्म हो गए, जैसे कि अगर आज तारीख दस तारीख है तो अगर दस तारीख को आपको मेंसेस ख़त्म हो गए तो बाईस से लेकर जो छब्बीस तारीख तक के में प्रोबेबिलिटी ऐसा हो सकता है कि आपका ओव्यूलेशन फेज होगा, उस टाइम पे प्रेगनेंसी के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं। कुछ महिलाओं में जो हाइपोथायरॉयडिज्म से पीड़ित होती हैं उनमें एन ओव्यूलेटरी साइकिल होती है, मतलब कि ओव्यूलेशन जो अंडा है वो अच्छे से नहीं बन रहा है और इस वजह से जो मेंसेस का जो फ्लो है वो बहुत ज़्यादा हो रहा है। तो ये तो कुछ चीज़ें हैं जो हाइपोथायरॉयडिज्म में देखी जाती है, लेकिन हाइपरथायरॉयडिज्म मतलब कि जब थायराइड हार्मोन जो टीएसएच है वो बढ़ जाता है। अब हम वीडियो में आगे इस बारे में बात करेंगे कि जब हम हाइपरथायरॉयडिज्म की बात कर रहे हैं तो हाइपरथायरॉयडिज्म में क्या-क्या मेंस्ट्रुअल जो एबनॉर्मेलिटी है वो आपको देखने में मिलेगी। जब मैं हाइपरथायरॉयडिज्म की बात कर रही हूँ ना तो मैं टी थ्री टी फोर बढ़ा हुआ है, higher level of T three and T four के बारे में बात कर रही हूँ। तो अगर आपको यह है तो सबसे पहले तो प्यूबर्टी की बात करते हैं। अगर बच्चा है और वो प्यूबर्टी एज में है, मतलब 10 से 14 साल जो है वो उसको हो गए हैं, उसकी जो एज है वो 10 टू 14 इयर्स आपकी बेटी की हो चुकी है या आपके घर की बच्ची की हो चुकी है, और अगर 10 से 14 साल तक भी, 15 साल तक भी मेंसेस नहीं आ रहे और डिलेड प्यूबर्टी हो रही है, मतलब जो मेंसेस नॉर्मली आ जाने चाहिए थे इस एज में वो नहीं आ पा रहे हैं, तो यह कॉज हो सकता है कि आपकी बच्ची को हाइपरथायरॉयडिज्म हो, ठीक है। और हाइपरथायरॉयडिज्म की वजह से भी मेंसेस जो है वो लेट हो जाते हैं।
आप अगर ऐसा कुछ है तो आप क्या करिए, सबसे पहले थायराइड बच्ची का चेक कराइए। अक्सर देखा जाता है कि जो गायनिक होती हैं वो अगर डिलेड प्यूबर्टी अगर बच्ची की है तो थायराइड प्रोफाइल ज़रूर चेक करा लेती हैं। काफ़ी बार यह भी देखा जाता है कि हाइपोथायरॉयडिज्म में भी ये लक्षण देखने को मिलता है डिलेड प्यूबर्टी का, बट यूजुअली ये हाइपरथायरॉयडिज्म का है। और महिलाओं में जितनी भी बच्चियां हैं उनकी काफ़ी काफ़ी एज तक मेंसेस नहीं आते हैं, उनको पीसीओडीज के ट्रबल्स हो जाते हैं। लेकिन सिर्फ यह कॉज नहीं हो सकता, और भी कुछ कॉज हो सकते हैं, वो आप अपने गायनेक से कंसल्ट करिएगा। जो दूसरा जो है जो लक्षण हमें मेंस्ट्रुअल देखा जाता है वो देखा जाता है कि, कि लेटर मेंसेस, मतलब कि लेट मेंस्ट्रुएशन हो रहा है। Like for an example thirty five days, डेढ़ महीना तक मेंसेस नहीं हुए, दो दो महीने तक मेंसेस नहीं हुए, तीन तीन महीने तक, मतलब क्या हो रहा है कि आपकी जो मेंस्ट्रुअल साइकिल जो 28 टू 31 डेज में आ जाने चाहिए थे वो नहीं आ रहे हैं और लेट मेंस्ट्रुएशन हो रहा है, टाइमली नहीं हो रहा है, तो वो भी एक हाइपरथायरॉयडिज्म का लक्षण माना जाता है। तीसरा लाइट मेंसेस। लाइट मेंसेस से मेरा क्या मतलब है कि ऐसे मेंसेस जो डार्क कलर्ड नहीं है, usually red dark coloured menses होते हैं आपको, लेकिन अगर आपको लाइट कलर्ड मेंसेस हो रहे हैं तो यह भी एक हाइपर हाइपरथायरॉयडिज्म का सिम्टम हो सकता है। तीसरा माना गया है कि शॉर्टर मेंसेस, मतलब आपको यूजुअली जो मेंस्ट्रुएशन होना चाहिए वो पाँच से सात दिन होना चाहिए। यह एक नॉर्मल साइकिल होती है, लेकिन काफ़ी महिलाओं में देखा जाता है कि मेंसेस एक या दो दिन में ख़त्म हो जाते हैं, मेंसेस ज़्यादा लंबे नहीं चलते हैं जितने नॉर्मल चलने चाहिए पाँच से सात दिन। अगर वो नहीं चल रहे हैं तो शॉर्ट मेंसेस हो रहे हैं, तो वो भी कारण है कि हो सकता है कि आपको हाइपरथायरॉयडिज्म हो। देखिए, कुछ महिलाओं में ओलिगोमेनोरिया की बात जैसे मैंने की ना, ओलिगोमेनोरिया का मतलब क्या होता है कि 35 डेज तक मेंसेस नहीं आ रहे और आ भी रहे हैं तो फिर बहुत कम स्कैंटी मेंसेस, मतलब जो फ्लो है वो अच्छे से नहीं हो रहा है और कम कम फ्लो हो रहा है, तो वो भी एक हाइपरथायरॉयडिज्म का कारण हो सकता है। अगर आपको हाइपरथायरॉयडिज्म, हाइपोथायरॉयडिज्म, महिलाओं से रिलेटेड उन्हें क्या खाना चाहिए, उनको क्या नहीं खाना चाहिए, और अगर आपको और भी थायराइड के बारे में जानकारियाँ चाहिए तो लिंक जो आपको डिस्क्रिप्शन है उसमें एक लिंक मिल जाएगा और उससे आप देख सकते हैं। धन्यवाद।